कि अन्लाइन कोई भी एक 3D मॉडल ले रहा हूँ यूस के लिए अब भी के लिए तो गन 3D मॉडल फ्री डाउनलोर माया माया की बायनरी फाइल रहेगी तो अच्छा रहेगा इसके तो इसमें देखोगे तो कोई भी आप ले सकते हो आपने खुद की बनाई हुई है फिलाल के लिए तो आप लोग वही यूस करो मेरे इसाब से वह बैस्ट रहेगा जैसे कि यह एक फॉर्टी सेवन अच्छी दिख रही है तो क्लिक करता हूं मैं हाँ तो इसके इमेजेस देख लेते हैं कैसे बनाई हुई है तो देखो कि यह फ्लैट है पूरी इतनी भी फ्लैट नहीं चाहिए थी यह पूरा टेक्शर के साथ खेला गया है तो यह मुझे प्रॉपर नहीं लग रही है पिस्तल ब्लेंडर में बनाए हुआ है ठीक है यह थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है लेकिन माया बाइनरी फाइल इसकी होगी की नहीं तो ब्लेंडर प्लस नहीं माया यह वाला है तो यह वाला यह ले लेता हूं मैं अभी के लिए फिलाल तो यहां से डाउनलोड करता हूं कि सिर्फ लॉग इन नहीं पुछना चाहिए मैं यहीं बोलना वाला था लॉग इन टूर्बो स्क्वेड और इमेल एड्रेस तो इमेल एड्रेस कोई भी फेक यूज कर सकते हो अभी के लिए फिलाल तो मैं यहां पर टेंप मेल ले रहा हूं टेंप्रेरी मेल जो कि मुझे अभी फेकना है वगेरा क्योंकि मैं और इजनल बेल नहीं यूज करता तो यहां पर मेल तैयार हो रहा है देखो के मेल रेडी हो चुका है यहां से कॉपी कर लो और यहां पर पेस्ट कंटिन्यू पास्वर्ड पूछ रहा है तो मेरा तो कोई आइडी नहीं था तो क्या कर सकते हैं जोई नहीं करना पड़ेगा हम लोग को तो इमेल आइडी डाल देता हूं जो अब भी बनाये थे वही अगर क्रियेट ही करने तो खुद का भी कर सकते हो मैं बेसिकली टेंपरेरी बना रहा हूं तो मुझे इतना कुछ यह नहीं है तो पास्वर्ड भी मैं वही रख रहा हूं कंफर्म पास्वर्ड भी वही रख रहा हूं मैं कुछ से कुछ नहीं कर रहा हूं क्रेट मैं अकाउ कुछ तो हो रहा है हो गया जैसे कि देखो कि हो चुका माया मॉडल्स में मैं जाता हूं और यहां से मुझे चाहिए यहां पर गंस नाम का चीज ही नहीं हूं तो यहां पर माया का है प्राइज मैं करता हूं प्री कि और मुझे चाहिए गन तो सर्ज बार में गन कि यहीं पर लाका चोड़ दिया इसने यह भी फ्री है तो अभी डाउनलोड करता हूं कि कि और यहां से आपको पूचा जाता है कि क्या क्या चाहिए देखो कि यह सब आएगा शुवार्ण कि नॉर्मल पी एंजी जी डिफ्यूस कलर वगरा एंबी फाइल वगरा सब कुछ तो यह टिक कर दो और उपर कि डाउनलोड गई है कि नहीं कि मुझे माया की उपर क्लिक करना पड़ेगा हो गया तो देखोगे डीगल करके एक फाइल आई हुई है मैंने कुछ फाइल क्रियेट नहीं किया है तो मैं क्या करताantes इसको कट करता हूँ और क्या स्ट्रेम इंस्टॉर इन्सेट्रेशन भेएम के निउफ फोल्डर वाराता हूं मेरे नाम का जिसमे मैं आपकी पा सब्सक्राइब करने वाला तो तो साहिल एंड पेस्ट इसको ओपन करता हूँ जो कि माया में ओपन होगी तो यह माया बन खर देता हूँ यह लोग यह आ गई करन बहुत खराब दिख रही है नहीं नहीं यह नहीं हम लोग यूज़ कर सकते हैं कि यह कुछ भी काम का नहीं है क्योंकि पूरा सॉफ्ट है और मुझे चाहिए थोड़ा हाइड कॉलिटी कुछ अलग अलग पार्ट्स हो तो और अच्छा है क्योंकि हमें पूरा का पूरा एनिमेड भी करना है कि यह वाला ट्राइ करते हैं कि यह भी टेक्शर पर यह वह भी अमें देखना पड़े जैसे कि एंबी फाइल या फिर जिप फाइल में देखते क्या-क्या दिया हुआ है उन्होंने आपने खुद का बनाया होगा तो आपको यह सब प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे हम अब देखते हैं है सब कुछ है मैश वगरा सब कुछ है इसको कट करता हूं इंस्टॉलेशन स्ट्राहिल और पेस्ट इसको यही पर एक्स्ट्रेक यह करता हूं जिससे कि ऐसा कुछ मिलेगा मैश एक फॉर्टी सेवन का मैश ओके यह थोड़ा अच्छा है पहले की इसाप से और और बायोनेट ओके यह उसकी आगे अगर आपको लगाने होगे छूरी वगरा और यह उसका आगे का स्कोप वगरा अगर आपको लगाना होगा तो उन्होंने अलग-अलग करके दिया हुआ टेक्शर्ज भी दिये हुए है एक फॉर्टी सेवन के डिफ्यूस कलर वगरा और यह रहा हमारा मॉडल कि यह थोड़ा सा ठीक है तो यह से मैं माया क्लासिक पर आजाता हूं यह देखें तो आपको ऐसा यूज नहीं करना है फिर से मैं बता रहा हूं तो यह आ गया पूरा मॉडल मेरे पास ready अब इसमें जो जो चीज जैसे कि यह पूरा एक पॉली है पहले हिश्ट्री क्लीन करो इसकी क्या पता है इसमें हिश्ट्री हो सकें तो तो हिस्ट्री क्लीन क्योंकि क्योंकि यहां पर मुझे पॉलीज दिख रहे हैं देखोंगे ट्रांस्पॉर्म का तो यह किसी और चीज का भी हो सकता है सर्फेसे से वह कई दिख्यूं नहीं रहा हुआ कि मूब्टूल ओपर लेता हूं कुछ इस तरीके से अब सेकेंड चीज यह सब क्यूब भी मुझे कहीं दिखाई नहीं दे रहें कि यह गन है यह स्कोप है और यह आगे की चक को तो इसको मैं नाम दे देता हूं कि गन कि स्कोप कि एंड नाइफ कुछ इस तरीके से अब आपके उपर है जैसे कि इसमें से कौनसी कौनसी चीजे मुव्मेंट होनी चाहिए तो आइ थिंक यह सप्रेट ही है कंबाइन नहीं यह पूरा का पूरा तो एक बार हम लोग मैश में सप्रेट करेंगे जिससे हमें पता चलेगा यह देखो सब अलग-अलग है तो अब कौनसी कौनसी चीजे एनिमेट होने वाली है उस चीजों को आपको पहले कंबाइन कर दो जैसे कि मैं चाता हूँ यह पूरा एक साथ ऐसा मुव होगा क्योंकि यह मैगजीन है हमारा तो मैश में आओ कंबाइन कर दो यह अभी देखो गए यह पूरा एक साथ मुव होगा करें हिस्ट्री क्लीन करते है वापस यह एक हो गया नाइफ का पाट आगया नाइफ का यह वाला जो पाट है ये पूरा अलग से ही लगने Kung लेकिन ये जो चोटा सा। रोड कहा का है तो वो भी ध्यान में रखो जैसे कि अगर ये अलग रहेगा तो आकर लगेगा तो ये पार्ट कर क्या रहा है आपर तो वह पार्ट नहीं होना चाहिए तो राइट क्लिक वर्टेक्स सारे वर्टेक्स सिलेक्ट और पीछे ले ले तो यहीं तक रहने देता हूं कुछ ऐसा और जूम करके देखता हूँ वह फिल है कि भरा हुआ है करके तो फिल नहीं है तो एच पे डबल क्लिक एंड शिफ्ट राइट क्लिक एंड फिल हो और रिटन फेस सिलेक्ट एंड पोक फेस ऐसा कुछ तो उसको मैं कवर करवा सकता हूँ अब यह नाइफ मेरा अलग ही रहने वाल है वह जो की है पहले से और वह अलग ही लगेगा भी यह वाला भी इसको अलग से रहेगा जो की रहेगा ही अब सेकेंड चीज़ इसमें यह जो है यह ट्रिगर का काम कर सकता है करेक्ट है तो इसको एक्स्ट्रैक करो कैसे करोगे निसमारे पास टॉप व्यू में आ ग्या मैं एंड इतने फेसे जो है वो सिलेक्ट करता हूं या फिर ये भी उसके साथी आएगा शायद से तो एक काम करते हैं Select Mesh Separate तो देखो कि ये अलग आ गया ये अलग आ गया ये पूरा एक साथ रहेगा ये भी उसके साथी रहने वाला है तो एक दो एंग तीन ये तीनों एक साथ रहेगा और ये बीच वाला पार्ट इनके साथी रहने वाला तो यहां से कंबाइन कर देखो कि एक प्रॉब्लम हो गई यहां का कुछ रहे गया तो ये भी हो गया ये वाला पार्ट इसके साथ अटेच करवा सकते है तो इसके लिए मैं कंट्रोल एच करता हूं हाइड देखो कि एक प्रॉब्लम हो गई यहां का कुछ रहे गया तो पूरा ऐसे सिलेक करता हूं और फिर से कंबाइन करता हूं अब कंट्रोल है यह दोनों को भी हाइड कर देता हो ctrl h जरूरत नहीं है इसका भी काम हो चुका है हाइड जो जो चीज एनिमेट होने वाली है उस उस चीज को आपको अलग-अलग करना पड़ेगा जैसे कि यह गन है गन का जो बाकी का पाट है यह ट्रीगर अलग रहने वाला है तो अलग ही है सबसे बे ctrl h यह भी अलग रहेगा ctrl h और यह पूरी गन जो है वह एक ही रहने वाली है अगर आपको चाहिए तो आप यह वाला पार्ट अलग कर सकते हो लेकिन यह मोव्मेंट तो आई थिंक नहीं देता कुछी भी और अगर आपको चाहिए कि यह वाला पार्ट थोड़ा ऐसे करो शिफ्ट एच अनाइड तो वापस यह कुछ इस तरीक से दिखेगी मैं यहां से इसका जो सेटिंग है वह किसी ने सेंटीमेटर है ओके बराबर यह है कि सेटिंग्स है कि टॉलरेंस वगरा सब कुछ बराबर है काइनेटिक वगरा अंडू टाइम स्लाइडर रेंडर कि प्रोजेक्ट भी पराबर है कि यह सब एक बाद चेक कर लिया करो अगर आप मतलब न्यू न्यू स्टार्ट कर रहे हो तो क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि प्रेफरेंस अलग होते जैसे कि अभी आपने देखा होगा यह मैंने डाउनलोड किया हुआ है तो इसमें कुछ भी हो सकता है चेंजेस तो वह नहीं होना चाहिए वैसा ठीक है अब मैं क्या करता हूँ सबसे सिंपल चीज फाइल पहले सेव कर लेते हैं क्योंकि मैंने सेव नहीं की थी अब सबको अलग-अलग नाम दे दो जैसे कि यह है मेरी गन गन अब यह मेरा स्कूप स्कूप यह है जूं करता हूँ आइटिंग हाइड ने हाइड है ट्रांस्वा में यह नॉर्मल ओके शायद से मैंने हिस्ट्री डिलिट नहीं किया ओके हो गया गन स्कूप यह है मेरा मैगजीन तो डबल क्लिक करो मैगजीन यह नाइफ है करेक्ट स्कूप है यह स्कूप का यह है क्या अनहाइड करता हूँ पहले कि ट्रिगर से यह चाहिए तो दोनों को सिलेक करो और निकाल कर भार भी लेकर आ सकते हो क्योंकि यह इसकी जरूरा तब गन को ओपन करता हूँ शिफ्ट एच और यह आएगा मेरा कि ट्रिगर गन को डिलीट कर देता हूँ कि प्रिगर कुछ इस तरीके से अब सबसे पहले आपको आना है साइड व्यू में जैसे कि यहां पर कुछ इस तरीके से अब यहां से जाओ यहां से रिगिंग दोनों से में रहेगा ओप्शन सोड़े से उपर नीचे रहेंगे जैसे कि क्रिएट जॉइंट यहां पर दिया हुआ हम लोग यहां से डायरेक्ली यूज कर सकते हैं जैसे कि यह वाला है क्रिएट लोकेटर ट्रियेट जॉइंट वगरा तो मैं लोकेट आ जाता है लेगिन इसमें कुछ दिखाई नहीं दे रहे हैं तो डिलीट करता हूं जॉइंट लेता हूं जॉइंट आ गया अब पूरे गन का एक मिडल पार्ट रहेगा जैसे कि यहां पर स्नैपिंग ओन कर दिया करो जैसे कि यहां पर देखो कि यह वाला स्नैप टू पॉ पीछे रखते हैं कोई कोई आगे रखते हैं वह अपने इसाफ से रहता है तो मेरी जो गन है उसका मेडल पार्ट में बोलता हूं यहां पर रहेगा यह मेरी रहेगी बॉड़ी सिफ क्लिक करो बाकी कुछ करने की जरूरत नहीं है यहां पर आजाओ रेडियस किसी ने बहु करेगा जैसे की क्लोलन लेलो इसका कुछ इस तरीके से और मैं रखता हूं ट्रिगर पे कि यह ट्रिगर को कंट्रोल करेगा है क्ले से फीर जैसे कि इसकी और एक कॉपी होगी यहां पर मैं यहर रखता हूं और बलता कि जिसकी मदद से मुझे पूरा चीज दिखाई दे मैगजीन कि यहाँ पर रख देते इसके सेंटर में क्योंकि यह कि मुव्मेंट देने वाला है करके कुछ यहाँ पर इसकी कॉपी ले लो चाहिए तो ऐसा जरूरी नहीं है कि मैंने नीचे से लिया है तो कुछ हो जाएगा ऐसा कुछ नहीं है वो परफेक्ट ली देखोगे यहाँ पर वो फॉर्थ पॉइंट ही उसने लिया है कुछ यहाँ पर तो यह स्कोप का रहेगा अब इसकी एक और कॉपी आएगी जो उपर वाले को गोल घुबाने वाला है तो जूम इन कुछ इस तरीके से कि साइड वी में आते हैं कि देखो कि सेंटर में नहीं है वह हम लोग को बाद में करना पड़ेगा जैसे कि सब उपर नीचे है चलेगा कोई बात नहीं हम लोग बाद में एड़्जस्ट कर लेंगे कि इसका एक ट्रिगर के लिए आने वाला है तो यहां पर आता हूं मैं कि प्रोजेक्टेड सेंटर करके भी वह उसने सेंटर नहीं लिया तो स्नैप टू पॉइंट्स में आफ करता हूं और प्रोजेक्टेड सेंटर अपने इसाफ से एड़्जस्ट करने पड़ेंगे अब स्केलेटन का यह ले लेता हूं जिससे कि मुझे पता चले का पर है यह वाला एक यहां पर रहेगा स्कोप के सेंटर पाठ के लिए ओर एक लेता ओ यह आपर यह नहीं भी दिये तो भी चलेगा क्योंकि वाप पर मैं कुछ ऐनिमेट भी देने वाला नहीं हो लेकिन फिलाल क भी आप आकर देख सकते हो कहाँ पर होना चाहिए तो यह सेंटर पाट रहेगा यहाँ पर भी स्केलेटन और रखो जिससे कि आपको पता चले आपने कहाँ कहाँ पर लगाया हुगा कि एक यहाँ पर कि पर्फेक्ट कि ऐसे कुछ तो देखोंगे सारे जगह मैंने लगा दिया एक यहाँ पर एक यहाँ पर जहाँ पर कुछ एनिमेट होने वाला है फिर इसकी एक कॉपी लेता हूँ और यह दे दूंगा मैं नाइफ के लिए कुछ यहाँ पर और इसमें कुछ अगर आपको एनिमेट करना हो तो उसके लिए भी आप बना सकते हो ज़रूरी नहीं कि इतने में काम हो जैसे कि मैंने क्यूं दिया हुआ यह मेरा बॉड़ी रहेगा जो बॉड़ी को कंट्रोल करेगा पूरे बॉड़ी को ध्यान रहे यह जो रहेंगे यह ट्रिगर यह मैगजीन यह दो ट्रिगर अलग से और यह मेरा रहेगा नॉर्मली नाइफ के लिए बस मैं इतना ही कर रह है तो यहां से open करता हूं मैं और मैश बन कर देता हूं मैश बन करने से क्या होगा वो सिफ आपजेक्स को ही सिलेक करें एक दो हाँ इसके पहले क्या करता हूं यह जो उपर के पाट है यह दो यह इसको connect होने वाज तो चाइल्ड चाइल्ड एंड पैरेंट देखोगे करेंट अब यह आपर ही कर लेता हूं फिर चाइल्ड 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 एंड यह हो गया पैरेंट तो सब ऐसे कुछ connect होंगे करेक्ट है तो यह आगे पीछे होगा वगयरा वो सब उसके बाद एक आप बॉड़ी के लिए भी मतलब एक ग्राउंड के लिए भी दे सकते हो जैसे कि एक बॉड़ी के जो control करता है उसके ग्राउंड के लिए भी रखना पड़ता है हर चीज के लिए जैसे हम लोग ने उसमें रखे थे अपना मशिन में नीचे पूरा अपना ग्राउंड रहता है उसको वह अट्टैच रहता है तो इसका भी ग्राउंड लोग को दिखाना पड़ता है तो वह कैसे दिखा ओगा तो simply वैसे जैसे कि मैं क्या करता हूँ यह पूरा स्ट्रेट यहां तक आएगा तो यहां पर यह मेरा ग्राउंड रहेगा और इसकी जो प्रॉपर्टीज वह वह रहेगी कि और यह चाइल्ड रहेगा और यह पैरेंट रहेगा यह दो को ऐसा कुछ तो ऐसा करना जरूरी है अभी बना कर तो नॉर्मली हो चुका है उसके बाद हम लोग ने क्या किये थे सेकेंड स्टेप क्या था हमारा स्केलेटें डालने के बाद सेकेंड स्टेप क्या था स्केलेटें डालने के बाद करेंड तो अभी हम लोग बाइंड कराएंगे बाइंड कैसे करेंगे इसको पूरा सिलेक करेंगे कुछ इस तरीके से जैसे कि यह वाला अभी अगर क्लिक करते हो तो सारा सिलेक्ट हो जाएगा तो मैं क्या करता है ऐसे ही सिलेक्ट कर देता हूं या फिर आप यहां पर यह हम लोग ने मिस्त कर दिये पर नाम नहीं दिया अभी तब तो नाम दे दो जैसे कि यह है मेरा रूट रूट जॉइंट या फिर जंट भी लिख सकते हो छाटउर्ट के लिए यह रूट है मेरा उसके मेरा यूझे जो है वो मेरी बौड़ी है तो बौड़ी जॉइंट भी डाल सकते हो क्योंकि सब जॉइंट में गाउंट होना अल है यह मेरा श्कोप का है तो इसको याद रहने के लिए यह मेरा है टॉप ट्रिगर क्योंकि इससे यह फाइदा होता है कि जब हम लोग बाइंडिंग करवाते हैं तब थोड़ा इजी हो जाता है कि साइड ट्रिगर कि यह मेरा नॉर्मल ट्रिगर यह सिफ जो कि इतना ही पाट रहने वाला यह वाला मेह मेरा मैगजीन कि और यह है नाइफ कि हो गया पूरा अब बाइंडिंग करवा जैसे कि पूरा सिलेक्ट या फिर ऐसे पूरा का पूरा लेकिन यह ध्यान में रखो अब भी मैश हमारा कि कंबाइन होना जरूरी है कि एक दो तीम चार पाट छे और साथ कि और फिर मैं जाता हूं प्रीश में यहां से मॉडलिन मैश एंड कंबाइन और हिस्ट्री क्लीन कर दो सबसे पहली चीज़ कुछ इस तरीके जिससे कि आपका सब रेडी मेट रहे है सिलेक कर दो जैसे कि मैश अभी भी नहीं हो तो मैश एंड पूरे स्केलेटन को सिलेक कुछ इस तरीके से और यहां से रिगिंग में आ जाओ स्केलेटन स्कीन एंड बाइंड स्कीन के ऑप्शन में जाते हैं और यहां पर जॉइंट हिरार्की जो कि हम लोग हिरार्की के मदद से सब कुछ करने वाले हैं जो कि हम लोग ने हिरार्की दे भी चुके है देखोगे यहां पर तो हिरार्की के हेल्प से ही काम होना चीए अप्लाइएंड क्लोज तो यह हो चुका है पूरा का पूरा कंट्रोल जैसे कि अभी अगर मैं उपर वाले पॉइंट को सिलेक करता हो तो देखोगे तो स्कीन बाइंड हमारी हो चुकी है एक चीज़ ज्यान में रखो कि बाइंड करने के बाद आपको हिस्ट्री क्लीन नहीं करनी है अगर आप हिस राइट क्लिक पेंट स्कीन पर आजाओ अब जैसे जैसे मैंने नाम दिये थे वैसे-वैसे जैसे के छो था देखोग है यहां पर रूट जो हम लोग का है वह पूरे इसके करना और हम लोगने क्या रख्ये थे सीलेक आप कि पूरे मैश को सिलेक्ट जैसे की रूड जॉइंट सिलेक्ट कि एंड पूरे मैश को सिर्ट राइट क्लिक वर्ट एक्स पूरे मैश को डबल क्लिक करता हूं मैं या फिर कुछ इस तरीके से इस बार मुझे स्केलेटन की जरूरत नहीं है जो की इश्यू दे रहा हमें तो फेसेस पर भी आ सकते हो या फिर वर्टेक्स पर भी आ सकते हो वह आपके उपर है मैं फेसेस ले रहा हूं सारे फेसेस सिलेक्ट करता हूं रूट जॉइंट सिलेक्ट या पर हम लोग नीचे करूँगा वो पूरे इसको कंट्रोल करेगा फिर बॉडी बॉडी मेरा एक तरीके से पूरे इसको Fitzhao रोड़ है और तो बॉडी को भी सिलेक्ट पूरा सेलेक्टा है तो हिम्रा कुछ इस तरीके से पेंट वैली वन, एंड फ्लॉट तो देखो बहुत यह पूरे इसको है नाइफ में आता हूं मैं सीलेड नाइफ वाले अबज़ेक्ट पर डबल क्लिक करता हूं तो देखो बहुत थोड़ा-थोड़ा सा पार्ट ले रहा है मुझे पूरा अबजेक्ट चाहिए है तो ऐटिंग अबजेक्ट मोड से तो नहीं होगा तो मुझे करना पड़ेगा र प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती तो वह भी ट्राइ करते हैं हम लोग हिस्ट्री वापस मुझे अन्बाइंड करना पड़ेगा अन्बाइंड जिससे कि वह अन्बाइंड हो जाया और स्केलेट स्वारी मॉडलिंग में जाकर मेश सप्रेट ओके यह इशू हो गया वापस तो इससे हम लोग रिटर्न कंबाइंड करवाते एक दो तीन चार कंबाइंड मतलों कैसे मैं आगास सिलेक करूंगा तो पूरे इसको सिलेक कर दे वैसा मुझे चाहिए कंट्रोल एच हाइड कंट्रोल जेड इसको भी लेना पड़ेगा कंबाइ हाइड हाइड यहां पर मेरे पास सेटिंग्स में बिल जाएगा तॉप ट्रिगर था वो यह एक दो तीन चार पाच कंबाइंड हाइड कंट्रोल जेड अंडू कुछ तो बीच में यह देखो रहे जाएड सिलेक कंबाइंड हाइड कुछ इस तरीके से यह भी एक साथ आने वाला है कंबाइंड हाइड यह भी हाइड यह भी हाइड और यहां से में स्केलेटन तो जॉइंट रखाई नहीं है तो सिलेक एंड कंबाइंड फिर सबको एक साथ सिलेक करके शिफ्ट एच अनहाइड सबको सिलेक करके सबकी हिस्ट्री क्लीन हो चुका सबका नाम जैसे कि गन सॉरी यहां पर एक प्रॉब्लम हो गया सप्रेट करना पड़ेगा मुझे यह जो है वो अलग से रहेगा कंट्रोल एच यह कंट्रोल एच और यह वाला पूरा कंबाइंड रहेगा अब सबको अनहाइड इसमें अभी भी कुछ रहे गया है ट्रीगर वगयरा एंड सबको सिलेक करके हिस्ट्री क्लीन होगे यह क्या है गन है जो कि बीच में चली गई है तो गन को भाहर ले लेता हो इसकी अभी ज़रूरत नहीं गन शिट कुछ तो गडबर होगे गन के अंदर ट्रीगर रहे गया यह दो ट्रीगर से जो कि बाहर ले लेता हो फिर यह डिलिट फिर सबको यह दोनों भी सिलेक करता हो बाहर लेक कराता हो हाँ नाम दे देता हो वापस से गन के ट्रीगर के नाइफ स्कोप और उपर जो है राइट और टॉप डाल रहा हो मैं पूरा ने डाल रहा हो और इन दोनों को नीचे लेकर आता हो अब करते हैं सबको सिलेक्ट जरूरी यह कंबाइन करना ही पड़ेगा क्यूंकि प्रॉब्लम यह होती है कि वह अलग-अलग बाइंड ना कर ले फिर भी एक बार हम लोग ट्राय करेंगे जैसे कि पॉली में हिस्ट्री क्लीन करेंगे पहले फिर रिगिंग में आते हैं कि स्केन बाइंड स्केन देखोंगे नहीं हो रहा है तो वह जरूरी होई जाता है तो यह भी मैंने सिलेक्शन नहीं रखा हुआ था तो उसके लिए भी हो सकता है तो एक दो तीम चार पाट शेश साथ एंड बाइंड स्कीन हो गया अब चेक कर लेते हैं क्यूंकि कभी-कभी बहुत इश्यू देता है ठीक है चलेगा अच्छा हो गया कभी-कभी यह अप्लाइ नहीं होता तो ध्यान रखो तो यह बाडी अगरा मैंने दिया हुआ है सब कुछ चेक कर लेते हैं हाँ परफेक्ट है राइट क्लिक करके सिलेक करो पेंट स्कीन पर आ जाओ देखो कि प्रॉब्लम सबको सिलेक करना पड़ेगा तो यहां से एक दो सबको एक साथ सिलेक करना पड़ेगा और फिर राइट क्लिक करके पेंट स्कीन अब पेंट स्कीन पर आ चुके सिलेक जिसमें मुझे स्केलेटन को सिलेक नहीं करना है पूरे अबजेक्ट सिलेक जैसे कि राइट क्लिक फेसे राइट क्लिक फेसे ऐसे आपको अभी मैनुली करना पड़े है क्योंकि हम लोग ने एक ही अबजेक्ट नहीं रखा हुआ और फिस आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा एक साथ पेंट फूल वैल्यू पे फ्लर ऐसा यह देखो बॉडी के लिए था वो अभ काम हो चुका मैं अब्पे भी मेरा फूली काम करने वाल है क्यों क्तो यह कुछ इशू दे रहाहे कि दोनों मेंसे एक ही काम कर रहा है चलेगा ठीक है मैं वाड़ी को पूरा दे रहूत फिर नाईफ पर आते है तो नाइफ मेरा यहाँ पर है तो सिलेक्ट पर जाओ हे इसको एंड फ्लर्ड तो फिर वो सिव नाइफ को कंट्रोल करेगा बाकी किसी चीज़ को नहीं करेगा फिर मैग्जीन कि इसके आदे ओप्शन्स भी हमारे चले गए कि इशू दे रहा है कि देखोंगे आदे यह जो उपर के सिलेक्शन्स थे कि इसकेलेटल कि टॉप ट्रिगर वगरा बता रहा है तो वह पर क्यों इशू दे रहा है नाइफ को दे दिया मैग्जीन मैग्जीन को सिलेक्श करता हूँ डबल राइट क्लिक अब्जेक्ट मोर नाइफ अलग हुई नहीं तो ऐसे मुझे मैनुली करना पड़ेगा और कोई आप्शन में हमारे पास तो यह हो गई मेरे मैग्जीन पेंट एंड फ्लर्ड देखोंगे मैग्जीन पर ही सिफ काम करेगा उसके बाद स्कोप पे आता हूँ मैं सिलेक्ट यह स्कोप है मेरा पी पेंट एंड यहां पर दिखोंगे स्कोप सिलेक्टे नहीं था तो स्कोप पे क्लिक करता हूँ and flood तो वो सिर्फ scope पे काम करेगा side trigger जो कि ये वाला पार्ट है select जैसे कि ये वाला पार्ट है तो paint side trigger पे flood फिर ये top trigger आएगा जो कि उपर का है select उपर वाला select paint and flood तो देखो के स्कोप के लिए अगर बहुत इशू होने आला क्योंकि हम लोग ने combine नहीं किया हुआ है ठीक है अब भी के लिए जैसे कि देखो कि ये वाले ट्रिगर का आप्शन ही हट गया समझ रहों ऐसा इशू होता है अगर हम लोग combine नहीं करते तो अभी हम लोग combine भी नहीं कर पाएंगे क्योंकि इशू ये देगा कि वो काम नहीं करेगा मॉडली मेश कंबाइन पेंट स्कीन विट फिर भी कुछ ऑप्शन्स गायव है हमारे स्केलेटन के ये दुकर ये सब आप्शन्स गाया विर ठीक है देखते है ये थर्ड टाइम हो रहा है हमारा एक इजिस रम लोग तिसली बार कर रहे है कि लास्ट रहा है क्योंकि एरर बहुत आ रहा है तो यह लास्ट में सेम पहले की तरह ही कर रहा हूं कि एक पूरा अब्जेक्ट और हमारा स्केलेटेन अभी मुझे स्केलेटेन सिलेक्ट नहीं करना है फिलाल तो तो यहां से सिलेक्ट यह कंबाइन हो चुका था तो पेंट स् options के हम लोग काम कैसे करेंगे यहाँ पर कुछ error आ रहा है रिसेट टूल अब्जेक्ट मोड पूरे अब्जेक्ट को सिलेक्ट करता हूं अनबाइंड पूरे अब्जेक्ट की हिस्ट्री क्लीन बाइंड स्कीन में वापस अंदर जॉइंट हेरार्की अप्लाइंड क्लोस राइट क्लिक पूरे अब्जेक्ट को सिलेक्ट करके पेंट स्कीन यह देखा अभी आ रहा है वरना मैं रिस्टाटी करने आलो पूरा सौफ्टर अगर ऐसे बार बार इस्वी आ रहा है तो जैसे कि रूट सिलेक्ट पूरा सिलेक्ट करता हूं एसा भी कर सकते हो कि अब्जेक्ट मोड में आव सिलेक्ट करो कि रूट पर आजाओ अगर सिलेक्ट पेट् या फिर मैं फिसेश पर आजाओंगा था सारे एसेश अधी करने बने को मुझे स्क्छाट स्फिस्टाइटा वेंग्णड बी के लिए के भी पेंट फूल फ्लर नाइफ के लिए मैं आ गया आता हूं राइट क्लिक वर्टेक्स इस कि सिलेक्ट कि वर्टेक्स कुछ इस तरीके से मुझे अभी मैनुवली सब करना पड़ेगा यह पूरा सिलेक्ट जितना यह था अबजेक्ट और फिर के लिए सिलेक्शन देखो के सिलेक्टेड है पहले से फ्लर्ड पेंट में आकर फ्लर नाइफ के लिए हो गया फिर मैगजीन के लिए सिलेक्ट डबल क्लिक ऐसा एरर आना तो नहीं चीह था क्योंकि वह फटा-फट हो जाता है इसमें कुछ और प्राब्लम है तो सिलेक्ट हो चुका पेंट मैगजिन के लिए फ्लर्ड जैसे कि मैगजिन के उपार काम करेगा स्कोप स्कोप में आ जाता हूँ सिलेक्ट पूरा सिलेक्ट करता हूँ शिफ्ट प्रेस करके क्लिक कुछ चीज तरीके से देखो पूरा हो चुका पेंट एंड मैगजिन एंड फ्लर्ड जिससे कि मैगजिन के उपार ही वह काम करें प्रेस के अंदर दो है स्कोप अरे दो है अलो सर्थ मैगजिन को दे दिया यह उसके बीच आप में इसके इसकोप के बीच आप सिलेक्ट एंड यहां वाला पार यह बूली गया था मैं अभी बराबर है तो यह वाला पार्ट भी लगाना पड़ेगा उसमें और मैं मैं में डाल दिया था गलती से तो पेंट एंड फ्लर्ड कभी हो स्कोप पे काम करेगा साइट ट्रिगर सिलेक्ट डबल क्लिक देखो कि पूरा हो चुका पेंट साइट ट्रिगर पे फ्लर्ड टॉप ट्रिगर अभी यह आप सोच सकते हो कि नॉर्मली हमें चीजों के लिए इतना टाइम लग रहा है तो बॉड़ी के लिए कितना जा सकता है तो बॉड़ी भी दो टाइप में करते ह हाफ एक लेक्चर हाफ सेकेंड लेक्चर तो पेंट एंड लास्ट आ गया मेरा ट्रिगर में तो ऐसा इशू आना नहीं चीए था इसमें बहुत प्रॉब्लम हो गया अब माया का इशू है क्या कुछ और वह भी देखना पड़ेगा तो देखो कि पूरा फ्लर्ड हो चुका है हिस्ट्री डिलीट मत करना अभी है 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 कंट्रोल जेड करता हूं मैं कुछ अलग से वापस देखो गया कि व्यूव तो सब कुछ आना है शेडिंग स्मूट वायर फ्रेम स्मूट शेडेड अब यहां पर वापस कुछ और है तो मैं क्या करता हूं सबसे पहली चीज़ अब्जेक को सिलेक करता हूं हां हो गया अब ही देखते हैं एक बार ट्राइ करते हैं जैसे कि स्केलेटन अन अब सिलेक्ट यह देखो गया कि प्रॉब्लम हो गया कि मैं इसको मैं बन कर रहा हूं कि यह देखो प्रिंट स्किन बराबर हुआ है नहीं अब क्या इश्व है इसमें कि ट्रिगर सिलेक्ट ट्रिगर ओन है पेंट फ्लड टॉप ट्रिगर साइट ट्रिगर स्कोप मैगजीन मैगजीन में सिलेक्ट आता हूं दो तीन चार बाच्ट हो गया पेंट मैगजीन को सिलेक्ट फ्लड अभी देखते हैं कि क्या इश्व है मैश बंद है कि सिलेक्ट इस यह ऐसा कुछ गोल गुमेगा यह भी ध्यान रखो यह वाला जो है वह ऐसा गोल गुमेगा इसका सेंटर प्रॉपर नहीं है ध्यान रखना बॉड़ी एक साथ मोफ हो रही है कि नहीं स्कोप अगर मुझे कई से लाकर ऐसे खट करके लगाना होगा तो कि ट्रीगर कि इसा कुछ खट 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 ऐसा रहेगा सॉरी मैं साइट से कर रहा था है ऐसा ज्यादा नहीं कर पाऊंगा क्योंकि उसका मैश देखो गया भार दिखे हो या फिर ऐसा भी कर सकते हो मोफ टुल की मदद से हट खट करके क्योंकि मुझे भी आइडिया नहीं एक के 47 एक है यह खट करके ऐसे आएगा अब प्रॉब्लम देखे यहाँ पर एक चीज रह गई तो अगर आपको लगा नहीं तो लगा वरना मत लगा मैं शायद से डिलीटी कर दू बाद में हां तो इसके बाद थर्ड स्टेप क्या था अगर मेरा बाइंडिंग होने के बाद फॉर्ट इस थर्ड स्टेप का अगर गण्ट्रोल्स का अगर कंट्रोलर्स डालने पड़ते हैं जो कि हम लोग यूज करते हैं हमारे नौर्मल कर्वस की मदद से जैसे कि सबसे पहले कर्वस में आता हूं मैं एक सर्कल बनाता हूं और कुछ इस तरीके से राइट क्लिक कंट्रोल और इसका गेजमो बहुत छोटा दिख रहा है मुझे तो मैं प्लस दबा रहा हूं जो कि बैक स्पेस के साइड में है तो वह थोड़ा सा ऐसा कुछ करके देगा तो यह जो रहेगा वह पूरे इसको कंट्रोल करेगा पराबर है अभी मुझे देखो के स्केलेटन को भी सिलेक नहीं करना है तो मैं सिर्फ कर्व्स पर काम करूंगा तो वैसे आप एड्जेस्ट कर सकते हैं यह रहेगा मेरा बेस बराबर है अब्जेक्ट मोड पर आ जाता हूं उसके बाद यहाँ पर एक सरकल आएगा यहाँ पर एक सरकल की मदद से उपर कुछ और उपर कुछ और उपर और यहां से भी आप लगा सकते हैं कुछ और से स्नैपिंग अन रखो और जैसा आपको चीए जैसे कि मैं बटन के साइस का रख रहा हूं और उपर ले रहा हूं कुछ इस तरीके से उसके बाद इसकी एक कॉपी लेता हूं इजे प्रेस करके रोटेट कुछ इस तरीके से और मूब टुल की मदद से यहाँ पर लगा रहा हूं ज्यादा उपर हो गया तो नीचे आएगा यह साइड वी उसे चेक करो कोई चीज तरीके अब अब थोड़े टफ पॉइंट्स आते हैं जैसे कि और चीज़े कैसे बनानी है क्योंकि ट्रेगर आगे पीछे रहेगा तो वह आप अलग-अलग डिजाइंस में भी बना सकते हो जरूरी नहीं है सरकल और इसमें ही रहो जैसे कि जो स्कोप रहेगा उ इसके लिए मैं आरव बना रहा हूं जो स्कोप के लिए तो किसे बना को नौर्मली मैं पाली से भी बना सकता हूं जैसे की एक मैं स्क्apor लहे लेता हूं कंग रिएट में जाता हूं पाली में इंटरेक्टिव न्रकत हूं कुछ है ही इस तरीके से यह होने के बाद मैं कहा तो राइट क्लिक शिफ्ट राइट क्लिक मल्टी कट यहाँ पर एक क्लिक यहाँ पर एक क्लिक वर्टाइसेस दोनों वर्टाइसेस सिलेक आर से कुछ इस तरीके से मुव टूल से पीछे और इन दोनों को आर दबा कर छोट ऐसा कुछ लेकिन यह कुछ आजीव लग रहा है तो करें क्या तो राइट क्लिक फेसेस इसके जो फेसेस है वह डिलीट कर दो ऐसे कुछ उसके बाद राइट क्लिक एज इसके एजस सिलेक करो कुछ इस तरीके से और क्रियेट में या फिर एडिट में नहीं मॉडिफाय में कनवर्ट यहां पर आप्शन्स आपको मिलते बहुत सारे जिसमें हमें क्या चाहिए पॉली को कनवर्ट करना है तो पॉली एजस्टू को तो यह कुछ अलग ही बना कर इसने मुझे दे दिया देखो गया मॉफ टूल लेता हूं अब्जेक्ट मेन्यू सेंटर ऐसा कुछ करके दे दिया क्यूं क्यूंकि इसमें थोड़े से इश्यूज है तो अंडू करता हूं अब इसके इश्यूज क्या है जैसे कि फेसे देखोगे तो इसका फेस अलग है कुछ इस तरीके से तो थोड़ा सा आगे लेकर भी पीछे ले लेता हूं अब ऐसा कुछ एरो बना देता हूं चाहिए तो यह आपके उपर आप कैसा चाहते हो और फिर राइट क्लिक एजेस मैं अभी ऐसा कुछ ले रहा हूं सिब भार के एजेस अंदर के एजेस मुझे नहीं चाहिए फिर जाता हूं मॉडिफाई कंवर्ट और यहां पर जैसे की दिया हुआ है पॉली टू कर्स अब्जेक्ट पे क्लिप लीनियर चाहिए कि क्यूबिक चाहिए तो मैं बोलता हूं लीनियर में ही दे दो मुझे अप्लाइ करो और अभी सिलेक्ट करके मूव करो कर तो हो चुका तो दिखाया क्यों नहीं रहा है यहां से देखते हैं यह देखो पॉली करव हुस्ट क्लिं करो सेंटर एंकर वाजी है यह देखो तो ऐसे आप अलग अलग शेप्स खुच से भी डिजाइन कर सकते हुसारी इसस्टे मैंने डिलिक्ट नहीं की थी तो पहले क्ली करोaaS वरना problem हो जाएगा history clean अब यह delete कर दो चाहिए मैश select नहीं होगा क्योंकि मैश बन किया था ऐसा कुछ तो ऐसे आप अलग-अलग shapes के अलग-अलग बहुत सारे चीजे convert मतलब बना सकते हो अब यह क्यों रहेगा वह भी ध्यान रखो जैसे कि यह मैं बना रहा हूँ scope के लिए तो सारे controllers एकी side रखो जिससे की confusion भी कम हूँ तो यह मैं थोड़ा सा आगे रखोंगा scope के लिए जिससे की मुझे curve का भी दिखाई जें ऐसा कुछ और बड़ा करना चाहते हो तो बड़ा रखो छोटा करना चाहते हो तो छोटा रखो यह देखो ऐसा कुछ यही trigger यही जो बना है मैंने उसकी मैं copy लेता हूँ और यह मैं trigger के लिए यूज़ करूँगा कि यह आपर कि trigger मेरा आगे पीछे होगा कि यही मैं एक copy लेता हूँ और इसे लगा देता हूँ knife की जागे प्रेश थोड़ा सा लंबा कर देता हूँ क्यूंकि यह knife है तो knife की इसाथ है ऐसे आप अलग-अलग shapes के खुझ से create कर सकता हूँ इसकी मैं copy लेता हूँ कि रोटेट करता हूँ जे प्रेस करके यहाँ पर और आर दबा कर बढ़ा कर दो क्यूंकि यह मेरा रहेगा magazine कुछ इस तरही है शायद से सब आगे पीछे हो गया है तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर आता हूँ ज्यादा आगे पीछे में हूँ तो सबको सिलेक आर सबको स्ट्रेट और सारे एक लाइन में लाकर रख देता हूँ इसका कुछ इसू है तो ऐसा स्ट्रेट कर देता हूँ अभी चेक करते एक बाद यह देखो उसके बाद यह सब तो हो गए देखो गया अगध्यान से यह इसके लिए यह हो गया इसके लिए और इसके लिए वह और इसके लिए वह अब पूरे इसके लिए भी एक और चाहिए रहेगा तो वह भी कर लेते हैं कैसे करूंगा तो एक बाउक्स बनाता हूँ कुछ इस तरीके से जो कि मेरे बाडी को कंट्रोल करें आर और ऐसे कुछ पिर इसका भी सेम प्रोसेस आप ऐसे कर सकते हो कि एजस सिलेक्ट करो सारे एजस सिलेक्ट और फिर मॉडिफाय कंवर्ट पॉली एजस टुकॉग करो इसमें भी कव का अलग बना रहेगा ओके इसने हमें एक ही पॉइंट बना कर दिया है सारे नहीं दिए डिलिट तो करूं क्या अभी तो मुझे पूरा भी चाहिए तो एक आप्शन यह आता है जैसे कि अगर वो पूरा कंवर्ट करके नहीं दे रहा यह वाला डिलिट कर देता हूं तो आपको कि पेंट टूल की मदद से या फिर बेजाय टूल की मदद से कि स्नैपिंग के साथ खेलना पड़े रहा एक पॉइंट यहाप पर लग गया वही मैंने का भी अ वर्टेक्स देखोंगे वर्टेक्स उसकाश को ले रहा है कि अगर्ट्रोल जेड अंडू एसे रखके दिखता हूं वर्टेक्स स्नैप कि मैं और अधा यह वर्टेक्स को अश्यूच स्नैप नहीं कर रहा है तो यहां पर उपर तो मेरा और है कि मेक लाइब इसको करके देखते हैं जैसे कि सिलेक्ट यहाँ पर मैंने स्नापिंग तो सब कुछ बराबर ही हमारा जैसे कि वी दाबाता हो तो वर्टेक्स नाप होई जाता है लेकिन हो नहीं रहा है तो मॉडिफाइब मेक लाइफ अब्जेक्ट फिर पेंट्टूल लेता हूं और इसके ओपर अभी प्रेस करता हूं देखोगे हो रहा है कि पंट्रोल अंडू इसका एक प्राब्लम यह होता है ना कि आपको थोड़ा सा प्रॉपर्ली को वो क्रियेट कर रहा है कि नहीं वो भी आपको देखना पर है कम्प्लीट टूल कोव सिलेक्ट यह एक प्राब्लम हो जाती है अब इसा नहीं कर सकते हम क्योंकि कुछ ना कुछ हमारा मेस हो जाएगा जैसा कि यहां से अगर स्टार्ट करता हूं तो भी एक तरीके से ठीक ही था ट्राइक करते हैं जैसे कि इपी कर्व से ट्राइक करते हैं कि अग्यों कि अग्यों कि यह लीनियर नहीं दे रहें आपको आपको लीनियर वाला ही चाहिए तो यही यूज करना पड़ेगा तो मैं ठोड़ा सा एक ठोड़ा सा ग्याब दे रहा हूं और उसके याज से याप पर चीन तो सब्सक्राइब तो इसको जूम करके याप पर एक लेटा हूं कुछ इस तरीक से फिर याप पर फिर याप पर फिर नीचे जाता हूं इससे नहीं बना सकते हम प्राब्लम बहुत देदा देसे के देखोगे कुछ ना कुछ एशू होगा कि इसके एजस को हम लोग करके देखे थे तो भी इशू आ रहा था तो जैसे की इसका में एक लाइब अटा जेता हूं कि शिलेक बाहर लेता हूं सबसे पहले चीज राइट क्लिक एजस सारे एजस सिलेक अधिर कॉमें और क्रिएट मॉडिफियर भी अधिर कुछ न रहा था टूंट मुछ आपर फोली अधिस को दिलेक ली नियर को अधिन्वर्ट दुसरे आप्सेंस टाइक रथा एंट्सरंकर अधियर अधिर्वार्ट जिक फॉम, पीरिओटिक यहां फी ओपन करके देखते हैं Cubic औरैंच अप्रूंज होटार नेख्या है पफेला यहलो हता है जोड़ा बारिश घॉटार बारिश है लेकिन खत्रा नहीं लेकिन एक गरम दोड़ा तो हम नोग बॉड़ी के लिए कुछ और भी बना सकते हैं जैसे कि मैं सिंपल एक सरकल ही बना दे रहा हूं और बाद में देखेंगे वो क्या और एक तरीका कर सकते हैं तो आर करका में बड़ा और इसे इसे कुछ ऐसा रख देता हूं और मोव टूल से थोड़ा बीच है कुछ इस तरह को तो यह होगा मेरे बॉड़ी को कंट्रूर कुछ यह आता है तो आपको भी इतना complete करके लाना है जैसे कि paint skin skeleton and parents इसके बाद हम लोग next lecture में क्या करेंगे इसको इससे पैरेंट करवाएंगे जो कि हम लोग कंस्ट्रेन यूज़ करते हैं और उसे एनिमेड भी उसी लेक्चर में कर देंगी कुछ दाउट है